Hello student, welcome to Edubin. जैसे कि आपको पता है कि हमने नई सीरीज़ स्टार्ट की है नवोदय और sainik school के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी की। तो इससे पहले हम दो वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने रीजनिंग के कुछ टॉपिक कवर किए थे। तो अब हम sainik school में जीके ऑप्शन है, ठीक है, जीके ऑप्शन भी आता है उसमें, तो जीके के एक टॉपिक लेके चलेंगे। तो आइए स्क्रीन में चलते हैं। ये देखिए, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो जीके ऑप्शन है, इसमें जीके वाला पार्ट हम कवर करेंगे sainik school एग्जाम 2023 के लिए। तो इसमें क्या है, देखो sainik school में का पैटर्न देखिए, तो इसमें मैथ हमारा कितना आ रहा है, मैथ के हमारे आ रहे हैं 150 मार्क्स के मैथ आ रही है, ठीक है। एक मिनट जरा इसको बैक कर लेते हैं, पेन यूज़ कर लेते हैं। हाँ, तो मैथ कितने की आ रही है, मैथ आ रही है आपकी 150 मार्क्स की मैथ आ रही है, जिसमें 50 क्वेश्चन होंगे और 3 मार्क्स का ईच क्वेश्चन होगा। और जीके, जीके में हमारा है साइंस और एसएसटी, इसको हम इसमें कवर करेंगे, ठीक है। तो इसमें 25 क्वेश्चंस आएंगे और 2 मार्क्स ईच, यानी 50 मार्क्स का ओवरऑल इसका सेक्शन होगा। फिर लैंग्वेज, लैंग्वेज आएगी आपकी 25 क्वेश्चन होंगे और 2 मार्क्स ईच, यानी 50 मार्क्स का होगा ये। फिर इंटेलिजेंसी है, इंटेलिजेंस में आपको रीजनिंग वगैरह इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं, ये भी 25 क्वेश्चन होंगे, 2 मार्क्स ईच और 50 मार्क्स का इसका ओवरऑल वेटेज होगा और टोटल होगा इसमें 300 मार्क्स का, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट, तो ये हमारा सिलेबस है पहला कि इसका जीके का। तो जीके के सारे सिलेबस हैं, ये ऑप्शन 1 दे रखा है, 1 2 3, ये पूरे कितने हैं, 28 तक दे रखे हैं। पहला ऑप्शन हमारा different types of scientific devices used in daily life, ठीक है, यानी scientific devices जो हमारी डेली लाइफ में यूज़ होते हैं, तो उसको हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो पहले हम देखते हैं कि scientific types of different types of scientific devices used in daily life. तो पहले देखते हैं डिवाइस क्या होता है। तो डिवाइस क्या होता है, tools और piece of equipment made for a particular purpose. किसी भी चीज़ के लिए कुछ यूज़ किया हुआ टूल, ठीक है, उसको हम क्या करते हैं, डिवाइस, ठीक हो गया। अब साइंटिफिक डिवाइस क्या हुआ, साइंटिफिक डिवाइस क्या हुआ, जो हमारे साइंटिफिक पर्पस को सॉल्व करने के लिए यूज़ हो जाए वो साइंटिफिक डिवाइस होता है, ठीक है। डेफिनेशन पढ़ते हैं इसकी, डिवाइसेस और tools that are used for scientific purpose like measurement, theoretical और रिसर्च पर्पस, यानी जिसमें हम कुछ डाटा हमें लेना हो, कुछ रीडिंग हमें लेनी हो, ठीक है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं, तो साइंटिफिक डिवाइस होता है। अब एग्जांपल थर्मोमीटर, ठीक है, थर्मोमीटर जब डॉक्टर पर जाते हैं, फीवर होता है तो उसको मेजर करने के लिए वो थर्मोमीटर लगाता है हमारे, ठीक है, तो ये घरों में भी होते हैं। और दूसरा ओडोमीटर, ठीक है, इसके एग्जाम्पल हुए। नेक्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं हम important scientific devices for Sainik school exam, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, पहला, पहला तो फर्स्ट है बैरोमीटर। तो बैरोमीटर होता है टू मेजर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है।
तो इसका मैंने डायग्राम भी यहाँ बना रखा है ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो और फीलिंग आए, ठीक है। जो हम पढ़ रहे हैं उसकी फील आना भी ज़रूरी है। तो बैरोमीटर क्या हुआ, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है उसको मेजर करने के लिए यूज़ होता है। तो why need, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है, क्यों पड़ी, क्योंकि use this information to determine whether a storm is coming और लीविंग। यानी कोई भी तूफान अगर आना है, कोई बड़ा तूफान टाइप का आता है तो हमें उसका पहले से ही पता चल जाए, इसलिए हमारा ये बैरोमीटर का यूज़ होता है, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन कैसे बनेंगे, इसमें पूरा डेफिनेशन नहीं आएगी, इसमें ऐसे आएंगे कि device use for atmos measure atmospheric pressure, तो उसमें ऑप्शन दिए होंगे, इसमें बैरोमीटर होगा, बहुत सारे और ऑप्शन होंगे, तो आपको टिक करना होगा किसमें, बैरोमीटर में, ठीक है। पहला ऑप्शन हो, पहला हो गया हमारा। सेकंड है हमारा बाइनोकुलर। अब बाइनोकुलर नाम थोड़ा अलग है, लेकिन अगर इसका हिंदी देखेंगे तो दूरबीन, तो ये नाम आपने सुना होगा, दूरबीन तो आप जानते होंगे, ठीक है, बैरो, ठीक है, बाइनोकुलर मीन्स दूरबीन, टू व्यू डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स, तो मतलब कि दूर की चीज़ को देखने वाला, ठीक है। जैसे मान लो पहाड़ों में अगर आप हैं और दूर दूसरे पहाड़ में कुछ देखना चाहते हैं तो दूरबीन से देखेंगे तो वो आपको नज़दीक दिखाई देगा, ठीक। तो ये इसके मैंने इसका डायग्राम फिगर बना रखा है। तो ये इसमें क्या होता है कि इसमें दो लेंस होते हैं, एक लेंस इधर होता है और एक लेंस इस साइड होता है, इस साइड, जो हमारे दूर की चीज़ को नज़दीक दिखा दे। तो ये यूज़ कहाँ का होता है, हाइकिंग में, वाइल्ड लाइफ व्यूइंग, ठीक है, जंगलों में जाते हैं वीडियो बनाते हैं, ठीक है, बर्डिंग, हंटिंग, ठीक है, गोल्फ, स्पोर्ट इवेंट्स, मान लो आप क्रिकेट देखने स्टेडियम जा रहे हैं तो दूर दिखता नहीं है तो दूरबीन से आप देख सकते हैं। थिएटर्स, इन जगह है इसका यूज़ होता है। नेक्स्ट थर्ड देखते हैं thermometer. Thermometer to measure the temperature of the body, हमारे अपने बॉडी का टेम्परेचर मेजर करने के लिए यूज होता है थर्मामीटर, ठीक है। ये इसकी फिगर बना रखी है। तो इसमें क्या है कि अगर हमने इसको मुंह में रखा, ठीक है, और ये मरकरी होता है, ये मरकरी अगर इस लेवल से क्रॉस करता है it means कि हमें फीवर, फीवर है, ठीक है, यहाँ लिखा भी है फीवर, ठीक है। तो ये हमारा डायरेक्शन होता है कि हमारा फीवर है या नहीं है। तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है कि हमारे जो है टेम्परेचर मेजर करने के लिए बॉडी का। तो ये बहुत टाइप के होते हैं, इनमें से मेनली हम जो यूज़ करते हैं एक तो क्लिनिकल थर्मामीटर, दूसरा लेबोरेटरिकल थर्मामीटर, ठीक है, ये था थर्मामीटर। नेक्स्ट है audiometer. Audiometer to measure the sound intensity, जो हमारे क्या करता है साउंड इंटेंसिटी को, यानी कितनी साउंड है, कितनी कम है या ज़्यादा है, ये रहा, to measure the sound intensity. तो ये है इसका, इसकी फिगर ये रहा, ठीक है। तो इसमें पता चलता है कि हमें कि साउंड कम है या ज़्यादा है। Use to test and measure hearing sensitivity in individuals, ठीक है, कौन कितना सुन पाता है तो उसके लिए इसे यूज किया जाता है। फिर है कैलोरीमीटर, यह है calorimeter to measure the quantity of heat. तो हीट कितनी हीट है ठीक है, तो उसकी डेंसिटी या उसकी क्वांटिटी मेजर करने के लिए यूज़ होता है। ठीक है, ये है इसका फिगर। तो calorimeter are instrument that are used to measure the heat absorbed और release during a chemical reaction. कोई भी रिएक्शन चल रहा होता है लेबोरेटरी में, कोई भी साइंटिस्ट कर रहे होते हैं, तो उसमें उसका कितना हीट रिलीज हो रही होती है, कितनी हीट निकलती है या कितनी हीट उसमें है, उसको मेजर करने के लिए यूज़ होता है। नेक्स्ट, इसे बोलते हैं स्टेथोस्कोप। ठीक है, इसे डॉक्टर यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा, इसको डायग्राम देख के आपको याद आ रहा होगा कि ये डॉक्टर यूज़ करते हैं इसको। ठीक है, use by doctor to hear heart sounds. तो हमारे हार्ट की साउंड को सुनने के लिए यूज़ किया जाता है। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? Help amplifying internal body sounds from the heart, lungs and bowels. अंदर की जो है वो लोग हार्ट बीट से जो है आइडिया लगा लेते हैं कि प्रॉब्लम है या नहीं है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा स्पीडोमीटर। स्पीडोमीटर ये हमारे गाड़ियों में होता है, ठीक है, बाइक में होता है, गाड़ियों में होता है। To measure the speed used in vehicles. Vehicles में उसकी स्पीड कितनी है, ठीक है, जैसे अगर स्पीड 60 में है तो स्पीड थोड़ी ज़्यादा होगी, 80 में है तो स्पीड बढ़ जाएगी। तो ये हमें इसका आइडिया देता है कि स्पीड हमारी कितनी है। Tell a speed at which the vehicle is moving, तो किस स्पीड से हमारा व्हीकल चल रहा है ये हमें बताता है। नेक्स्ट है माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप ये होता है to magnify the small object, मतलब कि कोई भी छोटी चीज़ है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं छोटे छोटे, उनको देखने के लिए, यानी वो तो दिखते नहीं है हमारे नेक्ड आई से, तो उनको जो है माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। तो माइक्रोस्कोप का डायग्राम ये रहा, ठीक है, यहाँ से हम देखते हैं, ठीक है, यहाँ से देखते हैं हम, और यहाँ पे, यहाँ पे जो है वो हमारा रखा होता है जिसको हम चेक कर रहे होते हैं। ठीक है, तो इसमें लिखा भी है necessary to see some species since they are so minute, minute मतलब बहुत ही छोटे जो होते हैं, जो हमें आंखों से नहीं दिखते, उसे हम इससे देख सकते हैं। फिर है फैदोमीटर। फैदोमीटर क्या होता है? To measure the depth of ocean water, ठीक है, समुद्र के पानी की गहराई, ठीक है, मेजर करने के लिए होता है फैदोमीटर। इसकी डायग्राम ये रहा, ठीक है, लिखा है इसमें फैदोमीटर। ठीक है, it is used on the ship to determine the depth by measuring, measuring the time it takes for the sound produce to return from the bottom of the water. ये ज़्यादातर जो है, अ, शिप जो चलती हैं उनमें यूज़ होता है, ताकि उनका आइडिया आ सके हम अभी कितनी गहराई इसमें चल रहे हैं, कितनी दूर अभी चल रहे हैं। फिर है एंडोस्कोप, ये आ गया हमारा endoscope, to examine internal organs of the body. देखो इससे क्या होता है, हमारे कोई भी अंदर बॉडी के अंदर कुछ प्रॉब्लम है, एंडो मीन्स एंडोस्कोपी मीन्स की बॉडी के अंदर देखना, तो इसके थ्रू हम बॉडी के अंदर एक समझ लीजिए कि जब ये है देखिए एंडोस्कोप, ये यहाँ पे एक सुई जैसी है और यहाँ पे कैमरा लगा हुआ होता है, ठीक है। तो कैमरे से क्या है, कैमरे हमारे अंदर जाता है, ये अंदर जाता है तो अंदर की सारी फोटो हमारी स्क्रीन में आ जाती है। तो डॉक्टर्स इससे आइडिया लगा लेते हैं कि हमारी बॉडी में क्या प्रॉब्लम है। तो कोई भी अंदर प्रॉब्लम होती है तो इसके थ्रू डॉक्टर चेक करते हैं, फिर उसका ट्रीटमेंट करते हैं।
ठीक है, इलेक्ट्रोस्कोप, ठीक है, electroscope to identify the presence of electric charge. देखो इलेक्ट्रो से याद आ जाएगा आपको, लर्न करने का मेथड तो यही है कि इलेक्ट्रो मीन्स इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, तो उससे आ जाएगा आपको कि वो identify the presence of electric charge, किसी भी चीज़ में इलेक्ट्रिक चार्ज प्रेजेंस है या नहीं है, इसका आइडिया लगाने के लिए होता है। ठीक, ये कैसे इस टाइप का इंस्ट्रूमेंट है कुछ, तो इसमें अगर हमने चार्ज रॉड, मतलब जिस रॉड में चार्ज हो आपकी, यानी कोई भी इलेक्ट्रिसिटी वाला जिसमें चार्ज हो, अपने हमको सामने रखा, तो यहाँ पे ये वाला ऐसे फैल गया है, ये देना, ये ऐसे फैल गया, it means कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी है। अगर हमने कोई दूसरा रॉड यहाँ रखा होता, ये तो चार्ज रॉड है, कुछ और रखा होता तो ये फैलता नहीं, ये स्ट्रेट होता है नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ होता तो इसका मतलब ये होता कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। ठीक है, ये था electroscope. Now next twelfth, electrometer. Again electro means electricity, तो इसका मतलब है टू मेजर इलेक्ट्रिसिटी। ये क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को मेजर करता है, टू मेजर इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, ये है, इस टाइप का होता है। यहाँ पे जो इसकी स्क्रीन है, यहाँ पे इसके मेजरमेंट दी होती है, उसे हम नोट कर सकते हैं। तो an electroscope device is use to measure small voltage and electricity. जहाँ वोल्टेज कम और हो वहाँ मेजर करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। फिर आता है हमारा हाइग्रोमीटर। यह है हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर ये रहा, ये बना हुआ है, ये बाहर लगा रहेगा। क्यों? क्योंकि ये to measure the humidity in air. ये किसके लिए मेजर होता है? ये ह्यूमिडिटी कि हमारे बाहर जो एटमॉस्फेयर है उसमें कितनी ह्यूमिडिटी है, आर्द्रता कितनी है। ठीक है, जनरली रेनी सीजन में आर्द्रता ज़्यादा होती है, कितनी होती है? एट्टी टू नाइन्टी परसेंट नॉर्मल रहती है। ठीक है, इससे ऊपर रहती है, नॉर्मली इतनी रहती है। तो लिखा है इसमें टू मेजर द ह्यूमिडिटी और amount of water vapour in the air. तो यानी एयर में कितने वाटर वेपर्स हैं। Several major types of hygrometer are use to measure humidity. बहुत टाइप के वर्ड हाइग्रोमीटर्स यूज होते हैं। यहाँ पे क्या है ना, ये सुई आएगी वहाँ पे, यहाँ पे आएगा और इसका जो डायरेक्ट ये मेजरमेंट है यहाँ पे बता देता है। फिर है कैरोमीटर, ये कहता है to measure the low temperature. ठीक है, लो टेम्परेचर को मेजर करने का काम आता है। इसका इसका फिगर इधर रखा है। ठीक है, Pyrometer is the thermometer use to measure very low temperature of objects. ठीक है, ये क्या करता है, बहुत ही कम टेम्परेचर जहाँ पे मेजर करना होता है वहाँ पे इसे यूज़ किया जाता है। तो इसके क्वेश्चन इतने ज़्यादा नहीं आएंगे, इसमें डिटेल तो आएगी नहीं कि डिफाइन करो, तो आपको पता होना चाहिए कि ये वाला मीटर या ये वाला जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो कहाँ पे यूज़ होता है। तो क्वेश्चन ऐसा बन के आएगा कि to measure low temperature device used, तो चार ऑप्शन आ जाएंगे, तो उसमें से एक ऑप्शन होगा कैरोमीटर, तो आप इसमें टिक कर देंगे। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, सिंपल से क्वेश्चन आएंगे। फिर है लैक्टोमीटर। देखो ये बहुत सारे यूज़ होते हैं, ये डायरीज वगैरह में यूज़ होते हैं जहाँ दूध की सप्लाई होती है ना, तो to measure the purity of milk, इससे आइडिया आता है कि मिल्क कितना प्योर है, यानी उसमें कितना वाटर मिला हुआ है। ठीक है, तो इसमें क्या है, it measure the density of milk, milk की डेंसिटी यानी कितना गाढ़ा दूध है, and determine the amount of water present it, और कितना पानी इसमें मिला हुआ है। तो ये होता है इसका, इस टाइप का होता है। तो इसका वर्क देखो कैसे पता चलेगा, ये इलेक्ट्रोमीटर में डाला, ये मिल्क में, और ये टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब में मिल्क डाला, ये डाल के ये उसका यहाँ पे रीडिंग बता देगा, यानी ऊपर रीडिंग आएगा, इट मीन्स ये बेस्ट मिल्क है, यानी इसमें आपके वाटर जो है कम मिला हुआ है। फिर है पेरिस्कोप, 16 है हमारा periscope, to view object above sea level used in submarine. देखो सबमरीन क्या होती है, जो समुद्र के नीचे चलती है, ठीक है। बोट और शिप तो होती है पानी के ऊपर चलती है, और सबमरीन पानी के नीचे चलती है। अब नीचे चलने से ऊपर का, ठीक है, ऊपर की चीज़ें देखने के लिए क्या चाहिए उनको, उनको इस टाइप का कुछ इस टाइप होता है, ताकि यहाँ पे होता है इनका कैमरा लगा होता है, यहाँ से वो अंदर स्क्रीन में देख लेते हैं कि सामने से कोई शिप आ रही है, बोट आ रही है, नहीं आ रही। इसको बोलते हैं पेरिस्कोप, ठीक है। नेक्स्ट है स्पैग्मोमैनोमीटर, ठीक है। ये नाम तो अजीब सा लग रहा है, लेकिन इसको देख के आपको आइडिया आ जाएगा, ये डॉक्टर के वहाँ आपने बहुत बार देखा होगा। ये हमारे बीपी मेजरमेंट के लिए होता है, to measure the blood pressure. तो ब्लड का प्रेशर मेजर करने के लिए इसे यूज़ करते हैं। तो एक डिजिटल होता है, एक एनालॉग होता है। तो पुराने टाइम में तो डॉक्टर्स के बाद एनालॉग होते थे, अब ये इस टाइप के डिजिटल आ गए हैं। तो to measure blood pressure you doctor, your doctor uses an instrument called a sphygmomanometer which is more often referred to as the blood pressure cuff, ठीक है। ब्लड प्रेशर को चेक करने के लिए यूजुअली यूज होता है। फिर 18 आ गया है ओडोमीटर। ओडोमीटर ये है इसका फिगर, सॉरी ये वाला है, ठीक है। तो to measure distance travelled use in vehicles, ठीक है, कोई व्हीकल में कितना डिस्टेंस में ट्रेवल किया है उसके बारे में उसको रीड करके ये बताता है। फिर है रेन गेज। देखो रेन गेज, रेन गेज क्या होता है, ये भी बाहर लगा होगा। रेन गेज होता है, हमें बताता है कि कितनी रेन हुई है, ठीक है, उसकी इंटेंसिटी कितनी है वो बताता है, यानी to measure the amount of rainfall, कितना वाटर हुआ है। अब देखो यहाँ मेजरमेंट होगा, ये मेजरमेंट एम एम में होता है, मिलीमीटर में। कहते हैं ना कि फाइव एम एम बारिश हुई है या टेन एम एम हुई है, तो जितनी ज़्यादा होगी एम एम मीन्स कि उतना पानी उसमें, उतना वाटर हमारा मतलब पानी आया है, यानी उतना रेन ज़्यादा हुई है। Telescope to measure, to measure distance object in space, space में दूर की चीज़ को देखने के लिए यूज़ होता है। तो इस टाइप का होता है, ठीक है। टेलीस्कोप इस टाइप का होगा, यानी एक लेंस यहाँ पे होगा फ्रंट में, एक लेंस यहाँ पे होता है, ठीक है। और यहाँ से देखें, यहाँ से देखते हैं तो दूर की चीज़ नज़दीक दिखती है। तो use for, use to form magnified image of distance object, दूर की चीज़ को मैग्नीफाई करके नज़दीक दिखाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 21 कार्डियोग्राम। ये क्या होता है, to study the heart movement. तो हार्ट की मूवमेंट को it can be use to investigate symptom of a possible heart problem such as chest pain. कोई भी चेस्ट पेन हो रहा है या हार्ट में कोई भी प्रॉब्लम है, उसका एग्जामिन करने के लिए डॉक्टर ये टेस्ट करता है। इसमें क्या होगा, आपको ये देखो जगह जगह वायर लगे हैं, वायर में ये इस टाइप की चिप ये लगी हुई है, इसको बॉडी में फिक्स कर देते हैं। फिर यहाँ से उसका वेरिएशन चेक करने के लिए ये मॉनिटर्स है, ठीक है। यहाँ पे उसकी रीडिंग आती है, उसको चेक करके डॉक्टर बताता है कि प्रॉब्लम है या नहीं है, या किस इंटेंसिटी की प्रॉब्लम है। नेक्स्ट है अल्टीमीटर। तो अल्टीमीटर क्या यूज होता है? To measure altitude used in aircraft. Aircraft में कितनी एल्टी, एल्टी से ही आपको याद आ जाएगा, एल्टी मीन्स एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड कोई भी स्टेट हाइट होती है ना, उसको मेजर करने के लिए होते हैं, उसको एल्टीट्यूड बोलते हैं। कोई भी हाइट है उसको एल्टीट्यूड कहते हैं। तो उसी से बना है अल्टीमीटर, यानी एल्टीट्यूड मेजर करने के लिए। तो कोई भी हाइट, ज़्यादा हाइट है या एल्टीट्यूड है, उसको मेजर करने के लिए एल्टीट्यूड, अल्टीमीटर यूज होता है। तो इस टाइप का होगा ये, ठीक है, ये रहा, ये है इस टाइप का। तो इसमें लिखा है कि altimeter are important navigation instruments for aircraft and spacecraft pilots who monitor their height above earth surface. तो ऊपर जाते हैं तो उनको आइडिया लग जाता है इससे कि अर्थ से कितनी ऊपर चल रहे हैं, ठीक है, उड़ रहे हैं। ये हो गया। फिर 23 है सिस्मोग्राफ। ये क्या होता है? To measure the intensity of earthquake, यानी अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए यूज होता है, ठीक है। Instrument are use to record the motion of the ground during an earthquake. Earthquake जब भी भूकंप आता है तो उस टाइम उससे पता चल जाता है कि हाँ कितने इंटेंसिटी का भूकंप है, कितना तेज उसका वो आ रहा है। They are installed in the ground throughout the world and operate as part of the seismographic network, यानी पूरे वर्ल्ड में ये लगा जाता है और इनका एक नेटवर्क होता है, सिस्मोग्राफिक नेटवर्क कहते हैं उसे, उसके थ्रू ये सब जगह इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो इस टाइप का होता है, ठीक है। यहाँ पे पेपर लगे हैं, इसमें ये डिजाइन बनती रहती है, इससे ये लोग आइडिया लगा लेते हैं कि हमारा जो अर्थक्वेक है कितना इंटेंस है। 24 हाइड्रोफोन। देखो हाइड्रोफोन क्या हुआ? हाइड्रो मीन्स वाटर, ठीक है, यानी पानी से रिलेटेड होगा। तो क्या होगा? To measure the sound under water, यानी पानी के अंदर की जो साउंड है उसे मेजर करने का काम आता है। जैसे उसी बड़े बड़े समुद्र हैं उसमें लगे होते हैं। ये किसके लिए यूज होता है? ज़्यादातर जो शिप्स चलते हैं हमारे ना, उनके वो लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं इसे। फिर है अमीटर, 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 एमीटर ये रहा। तो device measure the value of current in ampere, यानी करंट मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट आता है उसे बोलते हैं एमीटर, ठीक है। तो इस टाइप का होता है, ठीक है। इसमें एक वायर यहाँ लगी रहती है, एक वायर यहाँ बांध देते हैं और यहाँ पे रीडिंग आ जाती है, ठीक है। It is instrument use to measure the current in a circuit. किसी भी सर्किट में कितना करंट, कितना एम्पियर करंट है, क्योंकि करंट को एम्पियर में मेजर करते हैं और वोल्टेज को वोल्ट में, तो कितना एम्पियर करंट है उसको मेजर करने के लिए ये इंस्ट्रूमेंट यूज होता है। फिर है कैलिपर्स। कैलिपर क्या होता है ये देखते हैं। तो डिजाइन इस टाइप का इसका फिगर है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि measure of diameter of thin cylinder और वायर, कोई भी पतली वायर है, ठीक है, कोई भी पतली वायर है या सिलेंडर टाइप का कुछ भी है, मान लीजिए आपको ये पेन, इसकी मेजरमेंट करनी है, तो इसको, इसके जो यहाँ पे जो है ना, जो ये उसके दांत है ना यहाँ पे, ये यहाँ पे, यहाँ पे इसको लगाते हैं, यहाँ पे ऐसे करके इसको लगाएंगे, ऐसे करके, ठीक है, उसको टाइट बांध देंगे, मतलब उसको ऐसे कसते हैं इसको, तो ये टाइट हो जाता है। उसके बाद इसकी मेजरमेंट यहाँ पे स्केल जो आएगा यहाँ पे दिखा देगा कि कितना एम एम इसकी थिकनेस है। तो मेनली इसकी थिकनेस को मेजर करने के लिए यूज होता है, ठीक है। इसे वर्नियर कैलिपर भी कहते हैं। बहुत सारे होते हैं caliper, vernier caliper usually use हम करते हैं।
ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.